गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज हम इंडियन इकोनॉमी के पार्ट के बारे में पढ़ पढ़ना शुरू करेंगे। पिछले चैप्टर में हमने डेवलपमेंट के बारे में सीखा था कि हम लोगों के डेवलपमेंट का क्या मीनिंग है, अलग-अलग लोगों के लिए डेवलपमेंट की क्या परिभाषा है। इस चैप्टर में हम लोग इंडियन इकोनॉमी के सेक्टर्स के बारे में पढ़ेंगे। प्राइमरी रूप से जो, जो, जो सेक्टर्स हम लोग का है, इंडियन इकोनॉमी का ही सेक्टर नहीं है, वर्ल्ड के हर इकोनॉमी का सेक्टर इसी रूप से डिवाइडेड जनरली होता है। तो आज इसके लिए मैंने थोड़ा ये स्लाइड्स भी बनाए हैं, जो आपको यदि स्लाइड्स की ज़रूरत होगी तो आप ईमेल कर सकते हैं, आपको वो स्लाइड भी मैं ईमेल भी कर दूंगा और साथ-साथ वीडियो के साथ-साथ आप नोट भी कर सकते हैं। इंडियन इकोनॉमी या कोई भी इकोनॉमी को तीन सेक्टर में बांटा जाता है। आप देख सकते हैं primary sector, secondary sector and tertiary sector. Primary sector वैसी इकोनॉमी, इकोनॉमी का वो पार्ट है जो खेती या खेती से रिलेटेड चीज़ों से जुड़ा रहता है। जैसा कि उसको जो डायरेक्ट मतलब हम लोग ज़मीन से उगाते हैं या डायरेक्ट कहीं खदान से उससे यदि सामान निकाल रहे हैं, ख, ख, ये माइन से mining या plantation या उसके अलावा dairy उद्योग, dairy, dairy उद्योग, फिशरी उद्योग, मतलब जहाँ डायरेक्ट हम लोग कुछ काम कर रहे हैं और उसका जो फर्स्ट जो हम लोग को प्रोड्यूस मिल रहा है वो Primary sector में आएगा। Dairy उद्योग में थोड़ा कंफ्यूजन आता है जो मैं आगे चल के आपको समझाऊंगा। प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों में ये आ जाता है। उसी तरह सेकेंडरी से, ए, सेक्टर क्या हुआ, जिसमें जो हम Primary sector में जो हम लोग का प्रोड्यूस हुआ उसका इस्तेमाल करके यदि हम कोई चीज़ को बनाते हैं, प्रोड्यूस करते हैं, सामान बनाते हैं, तब वो Secondary sector है। जनरली उसको manufacturing sector भी कहते हैं। इसमें जैसे कि टेक्सटाइल्स आता है, food processing आता है, carpentry आता है, automobile industry आता है, और इसी तरह जो भी मतलब आपके दिमाग में आता है कि जो मतलब खेती से जुड़ा हुआ या माइन से जो हमें चीज़ मिला या plantation, उससे लेकर यदि हम कोई चीज़ बना रहे हैं तो वो सेकेंडरी चीज़ में आए, सेकेंडरी सेक्टर्स में आएंगे। उस और लास्ट में थर्ड है हम लोग का Tertiary sector. Tertiary sector को हम लोग service sector भी कहते हैं। Service sector वो सेक्टर है जो इन दोनों के अलावा हम लोग इकोनॉमी में एक्टिविटी देखते हैं, जैसे Banking हुई, फिर आप ट्रांसपोर्टेशन देखते हैं, उसके अलावा Telecommunication देखते हैं, फिर जो हम लोग Trade बिजनेस जो हम लोग का मार्केट में होता है या कहीं जो व्यापार से कहीं रिटेल या होलसेल का जो ट्रेडिंग होता है वो सब Tertiary sector में आता है। लास्ट में जो Storage हम लोग देखते हैं, आपके अब स्कूल के बगल में आप इतना बड़ा गोडाउन देखते हैं, वो भी जो बाज़ार समिति का है, वो भी Storage भी एक Tertiary sector का हिस्सा है। वहाँ जो सामान कहीं से आता है रेलवे से, वो भी Tertiary sector का हिस्सा है। यानी जो भी ट्रांसपोर्टेशन से जुड़ा हुआ चीज़, जो भी सर्विस जो प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्टर को हेल्प करने के लिए जनरली इस्तेमाल होता है, उसको हम Tertiary sector कह सकते हैं।
आप जो ड-, हमारा स्लाइड भी बना उसमें भी देख सकते हैं कि Tertiary Sector जो है वो Primary Sector को ही मदद करता है और Tertiary Sector Secondary Sector को ही मदद करता है। उसी तरह Secondary Sector को Primary Sector की भी ज़रूरत होती है, या Tertiary Sector को भी Secondary Sector की ज़रूरत होती है, और Tertiary Sector को Primary Sector की भी ज़रूरत होती है। उसको जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे तो समझते जाएंगे। आगे बढ़ते हैं। हम लोग समझने के लिए देखिए, हम लोग को एक टेबल पहला हम लोग के बुक में दिया हुआ है टू, टू पॉइंट वन। उस टेबल में दिया हुआ है कि क्या ये तीनों सेक्टर आपस में इंटरडिपेंडेंट कैसे हैं। पहला है, imagine what would happen if farmers refuse to sell sugar cane to a particular sugar mill, the mill will have to shut down. इसमें दिखा रहा है, ये प-, पहला एग्जाम्पल हम लोग का क्या है कि जो शुगर, एक शुगर मिल यदि कोई है, वो शुगर मिल को यदि एक किसान, किसान जो है अपना प्रोड्यूस नहीं बेचने के लिए तैयार हो, क्या कि नहीं ये प्रो-, ये शुगर मिल उचित दाम नहीं देता है, तो क्या होगा, आसपास के शुगर मिल कहीं से उसको नहीं मिलेगा तो दूसरे जगह से यदि लाने जाएगा तो उसका ट्रांसपोर्टेशन बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो उसका जो प्रोड्यूस का कॉस्ट हो जाएगा बहुत ज़्यादा हो जाएगा। यदि प्रोड्यूस का कॉस्ट हो जाएगा तो कोई उसका ख़रीदार नहीं रहेगा, कोई बायर नहीं रहेगा। जब बायर नहीं रहेगा तो सेलर को फिर यदि दाम घटा के बेचेगा तो फिर उसका फैक्ट्री को लॉस में चला जाएगा, फिर धीरे धीरे वो फैक्ट्री बैठ जाएगी। तो ये क्या दिखा रहा है कि हम लोग को ये देखना है इसमें कि हम लोग का इंटरडिपेंडेंसी कैसे है। तो, तो इसे, इस एग्जाम्पल से हम लोग को पता चल रहा है कि हमारा जो Primary Sector जो Agriculture है या शुगर केन के जो फार्मर हुए वो Secondary Sector से कैसे जुड़े हुए हैं। वो शुगर केन जो मिल हुआ वो Secondary Sector का इंडस्ट्री हुआ। तो यानी Secondary Sector को यदि वो नहीं बेच रहे हैं तो यानी वो Secondary Sector फेल होने का चांस है Primary Sector के कारण। अब सेकेंड एग्जाम्पल दिया हुआ है, आपके बुक में कुछ जो एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं उसमें कुछ कुछ ब्लैंक भी दिया हुआ है, तो मैंने खुद से कोशिश की है भरने की। आप इसमें हो सके इसमें हर, हर बार की तरह इकोनॉमिक्स भी वही है, ये चैप्टर भी वही है कि आंसर दूसरा भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि जो मैं लिख दिया हूँ वो फाइनल है। आप अपने तरीके से भी कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि आपका भी मतलब उसमें जो त्रुटि हुई वो डिस्कस करिए और उसके बाद आप यदि उसमें जो प्रॉब्लम होगा वो हम लोग सॉल्व करेंगे। सेकेंड के सेक्टर, सेकेंड एग्जाम्पल क्या है, imagine what would happen to cotton cultivation if companies decide not to buy from the Indian market and import all cotton they need from other countries. Indian cotton cultivation will become less profitable and the farmers may even go bankrupt. If they cannot quickly switch to other crops, cotton price will fall. ऐसा आजकल बहुत बार देखने को मिलता है कि चाइनीज कॉटन इंडस्ट्री या और कहीं और से कॉटन का क्या होता है कि इंडियन यदि कॉटन, अ, वेदर के कारण या किसी और के कारण यदि यहाँ का कॉटन फेल कर जाता है तो यहाँ का कॉटन महंगा हो जाता है, और ये महंगा होता है तो बाहर के जो कॉटन मैन्युफैक्चरर्स हैं, कॉटन प्रोड्यूसर्स हैं, वो लोग सस्ते में इंडियन में, अ, मैन्युफैक्चरर को बेच देंगे। तो यदि वो सस्ते में बेचेंगे तो क्या होगा, इंडियन जो कॉटन इंडस्ट्री है, जो खेती किसान है, उनका दाम और घट जाएगा, क्योंकि उनका कोई खरीदार मार्केट में नहीं रहेगा। और जब खरीदार मार्केट में खरीदार नहीं रहेगा तो उनको औने पौने दाम में उनको बेचना पड़ेगा। तो इसमें हम लोग देख रहे हैं कि जो Secondary sector है, Primary sector जो वो Secondary sector पे डिपेंडेंट है। ये सिर्फ कॉटन के लिए नहीं है, ऐसा हम लोग किसी भी इंडस्ट्री को ले सकते हैं। पहला एग्जाम्पल में भी सिर्फ और, अ, शुगर केन के लिए नहीं था, वो किसी और के लिए। यदि राइस मिल को यदि राइस अगल बगल वाला ना दे तो भी उसके लिए प्रॉब्लम है। फिर उसी तरह यदि पल्स मिल या दाल मिल है तो दाल मिल को यदि दाल के दलहन की खेती वाली क्षेत्रों से उसको नहीं दूर से कहीं लाना पड़े तो भी उसके लिए प्रॉब्लम है। उसी तरह यहाँ है, यदि कॉटन आपका ये कॉटन का यदि कपास की खेती आप करते हैं आप, लेकिन आपका कॉ-, कॉटन की डिमांड इंडियन मार्केट में नहीं रहती है, तो आप उसको यदि कहीं दूसरे जगह बेचना भी चाहेंगे तो एक तो पहले ही आप सस्ते में नहीं है तो यहाँ ही आपका नहीं कोई खरीदार है, दूसरे जगह आप बेच भी नहीं पाएंगे, तो आपको या तो आपको भाव जो लागत है वो नहीं लगा, उससे लो कॉस्ट में देना पड़ेगा, और आप मतलब पूरी तरह से इसमें भी प-, बायर और सेलर एक दूसरे पे डिपेंडेंट होंगे। यहाँ भी वही हाल है। फार्मिंग, अब उसका जो आंसर मैंने क्या लिखा है, farming of anything depend on the demand in the market. कोई भी मार्केट में जो डिमांड है उस पर हम कोई भी खेती डिपेंड करती है। Here is an example of primary sector depending on the demand of secondary sector. इस एग्जाम्पल में हमने क्या देखा कि Primary sector जो है Secondary sector के डिमांड पे डिपेंड कर रहा है। थर्ड जो हम लोग का एग्जाम्पल है, farmers buy many goods such as tractors, pump set, electricity, pesticide and fertilizers. Imagine what would happen if the price of fertilizer or pump sets will go up, cost of cultivation of the farmers will rise and their profits will be reduced. ये बोल रहा है कि यदि फार्मिंग में जो खेती की जो एक्टिविटी है उसमें सिर्फ एक चीज़ तो नहीं है, सिर्फ खेती होती है, उसमें खेती को ये क-, करने के लिए, खेती ये करने के लिए फार्मर्स को पंप सेट चाहिए होते हैं, इलेक्ट्रिसिटी चाहिए होती है, फिर पेस्टिसाइड चाहिए होते हैं और उसके अलावा फर्टिलाइज़र चाहिए होता है। यदि ये सब चीज़ महंगे हो जाएं, ये महंगे हो जाएंगे तो क्या होगा कि इन लोगों का प्रोड्यूस का जो कॉस्ट है वो बढ़ जाएगा यदि पंप सेट ही महंगा हो जाए, क्योंकि खेती तो पूरी तरह हम लोग अभी भी ए, ये मतलब या तो रेन नहीं तो ये बो-, बोरिंग का ज़मीन का पानी से समरसीबल पंप या कोई किसी और तरीके से निकालते हैं। उसी तरह अगर हमारा, अ, पेस्टिसाइड जो कि छिड़काव होता है वो यदि महंगा हो जाए, यदि कोई भी चीज़ महंगा होगा तो हमारा उपज करने का कॉस्ट महंगा होगा। यदि उपज करने का कॉस्ट महंगा होगा तो जो इंडस्ट्रियल नेशन जो बड़े-बड़े स्तर पे खेती करते हैं, एक साथ सौ सौ बीघा, हज़ार हज़ार, दस दस हज़ार बीघा या एकड़ में जो खेती करते हैं, उनका कॉस्ट तो हम लोगों से ऐसे भी बहुत ज़्यादा कम रहता है। तो उन लोगों का प्रोड्यूस जो है इंडियन मार्केट में कब्जा कर लेगा और वो लोग इसमें ज़्यादा सफल हो जाएंगे खेती करने में, और उनका प्रोड्यूस बिकेगा। और हमारे लोगों का यदि बिकेगा भी तो उनको मिनिमम मार्जिन पे अपना सामान बेचना होगा और उसका असर क्या होगा कि उनको प्रॉफिट कम होगा।
तो ये क्या कह रहा है, it shows the interdependency of primary sector, secondary sector and sector secondary sector. बोल रहा है कि Primary sector और secondary sector दोनों का ये इंटरडिपेंडेंसी दिखा रहा है। Primary sector में यदि आप मतलब खेती का कॉस्ट महंगा हो रहा है तो आउटपुट जो होगा वो भी थोड़ा महंगा होगा। यदि मान लिया कि कोई ऐसा फसल, ऐसी फसल है जो दूसरे जगह से सोर्स नहीं की जा सकती या सरकार ने बैन कर रखी है, तो मार्केट में जो secondary sector के जो मैन्युफैक्चरर हैं वो लोगों को हाई कॉस्ट में इंडिया से ही ख़रीदना पड़ेगा। तो ये उनके लिए भी ये प्रॉफिट प्रॉब्लम प्रॉब्लमेटिक है। परंतु बहुत ज़्यादा हाई कॉस्ट होगा तो बहुत ज़्यादा ख़रीदार नहीं होंगे। तो इसके लिए जो Primary sector के जो फार्मर्स हैं उनको भी मी, मीन मतलब अपना जो प्रॉफिट मार्जिन है वो कम रखना होगा, जिससे कि कम से कम उन पे महंगाई का असर हो और उनकी सारी जो प्रोड्यूस है वो बिक जाए। तो secondary sector मैन्युफैक्चर, और इसमें एक और चीज़ है, secondary sector ही हमारा फर्टिलाइज़र बनाता है, पंप सेट बनाता है, तो इसमें दोनों एक दूसरे से इंटरडिपेंडेंस हो रहे हैं। यदि secondary sector में फर्टिलाइज़र और पंप सेट का जो प्राइसिंग है यदि secondary sector महंगा करेगा तो किसान पे असर पड़ेगा, और वही किसान का प्रोड्यूस महंगा होगा तो फिर से जब secondary sector में उनका प्रोड्यूस जाएगा तो वो महंगा हो जाएगा। तो ये दोनों एक दूसरे से इंटरडिपेंडेंट दिखा रहा है। If price goes up in the primary sector has to spend more and their profit will go down. Third और लास्ट जो है टेबल में, इसमें क्या है, people working in the industrial and service sector need food. बोल रहा है कि कोई भी आदमी जो किसी भी सेक्टर में काम कर रहे हैं तो उनको खाने की तो ज़रूरत है ही, सबको ही खाता है भाई तीन time. Imagine what would happen if there is a strike by transporters. ये Tertiary sector या समझिए कि service sector जो है उसके बारे में इसमें बात पूछ रहा है। क्या होगा यदि जो Tertiary sector के जो लोग हैं, यानी जो हम लोग क्या कहिए स्ट्राइक हो जाती है ट्रक की, तो आप लोग खुद देखते हैं ट्रांसपोर्टेशन के लिए स्ट्राइक होती है तो जो नेसेसरी चीज़ है उनका दाम बढ़ना तेज़ी से शुरू हो जाता है। सब्जी का दाम एक दिन में यदि आज दस रुपये किलो बीस रुपये किलो यदि कोई सामान मिल रहा है, यदि सब्जी मिल रही है तो अगले ही दिन यदि ट्रांसपोर्टेशन का स्ट्राइक का सिर्फ अनाउंस होता है तो अगले दिन क्या शाम शाम होते होते आपके सब्जी वाले आपसे महंगा दाम वसूलना शुरू कर देते हैं। कल होके मतलब वो ए, कोई भी चीज़ में तो तुरंत दाम बढ़ जाता है। तो ये बोलने का मतलब ये है कि आप सब्जी तो सबकी ज़रूरत है, सब्जी, साबुन, तेल, ये सब एफ एम सी जी गुड्स जो होते हैं जिनको कहा जाता है वो सब सबकी ज़रूरत है। तो वो तुरंत भर में कोई ये मतलब दाम घटना शुरू बढ़ना शुरू हो जाएगा सामान का बाज़ारों में, शहरों में। उसी तरह गांव में क्या होगा, या जहाँ पे प्रोड्यूस हो रहा है वहाँ पे क्या होगा, खेती हो रही है वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे दाम बहुत कम होना होगा क्योंकि उनका प्रोड्यूस खेतों में खलिहानों में ही पड़ा का पड़ा रह जाएगा, सड़ने लगेगा, क्योंकि आसपास में उतने खरीदार नहीं रहेंगे। तो क्या होगा घाटा? क्यों जो किसान जो इसी चीज़ के लिए पैसा बचा के कई दिनों से रखे हैं, उसके लिए खेती में सारा इन्वेस्टमेंट किए तो उनका इन्वेस्टमेंट बर्बाद होने लगेगा। तो ये Primary sector जो है किस तरह Tertiary sector पे डिपेंडेंट है, या जो Primary sector और secondary sector के भी जो कंपनीज हैं वो भी देखिए, मैन्युफैक्चरिंग भी यदि बहुत ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग हो रही है एक स्पीड से हर दिन, मान लीजिए एक एग्जांपल लेके देते हैं, मारुति कंपनी की प्रोड्यूस करने की क्षमता हर दिन एक हज़ार है, परंतु ट्रांसपोर्टेशन के स्ट्राइक के चलते उनका जो लॉट है हज़ार का, जो हज़ार हज़ार का ये है, वो भरते भरते ऐसा हो गया है कि लाखों गाड़ियाँ बन के खड़ी हो गई और उनको कोई ले जाने वाला नहीं है, खरीदार नहीं है, तो उनको अपने काम को रोकना पड़ेगा। काम को रोकना पड़ेगा तो उन पर भी असर पड़ेगा। तो ये जो service sector है, जो ये प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों इससे इंटरडिपेंडेंट है और ये भी एक दूसरे पे इंटरडिपेंडेंट है। तो ये कहने का मतलब ये हुआ पूरे इस मतलब service sector के स्ट्राइक को जो पर ये दिखाने का कोशिश किया गया है कि service sector को भी हम लोग इग्नोर नहीं कर सकते हैं और service sector प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों सेक्टर को प्रत्यक्ष रूप से, मतलब डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों रूप से प्रभावित करता है। ये पर Tertiary sector का हमने एक एग्जांपल सिर्फ ट्रक का या Transport का स्ट्राइक के बारे में सीखा। कभी कभी बैंक की भी एक स्ट्राइक होती है तो बैंक की स्ट्राइक होती है तो मार्केट में कैश क्रंच आ जाता है, तो मार्केट मंदा हो जाता है। उसी तरह एटीएम से पैसा नहीं निकलता, बहुत सारे अलग अलग तरीके होते हैं जिससे पैसा निकलना बंद हो जाता है, तो ये प्रॉब्लम होना शुरू होता है। उसी तरह कभी-कभी Telecommunication की स्ट्राइक हो जाती है तो आपस में ये कम्युनिकेशन का ये बहुत सारा प्रॉब्लम होना शुरू हो जाता है। उसी तरह यदि ट्रांसपोर्टेशन में अलावा यदि हम लोग आवागमन के लिए बस और ट्रक बसेज और ये जो प्राइवेट व्हीकल है उसका भी ये जो टैक्सी वैक्सी की भी स्ट्राइक हो जाती है तो बड़े-बड़े शहरों में आवागमन का प्रॉब्लम होने लगता है और ये दिखाता है, और उससे डिपेंडेंट सभी लोग रहते हैं। तो ये दिखाता है कि Tertiary sector भी प्राइमरी और secondary sector दोनों को प्रभावित कर सकता है। उसी तरह सेकेंडरी और Primary sector भी Tertiary sector को प्रभावित कर सकता है। हेयर इट शोज, हमारे जो ये शो क्या कर रहा है, ये स्ट्राइक वो दिखाता है। Here it shows the dependency of primary sector and secondary sector on tertiary sector, यानी Tertiary sector का पे कैसे Primary sector और secondary sector डिपेंडेंट है। आप लोग के बुक में इस, इस टेबल के बाद एक क्वेश्चन आर दिया हुआ है। क्वेश्चन आर में कुछ ये दिए हुए हैं कि कौन सा काम जो है Primary sector में आता है, कौन सेकेंडरी में आता है और कौन टर्सरी में आता है। तो इसमें हम लोग देखते हैं क्या क्या है। Primary sector में क्या है, उसमें बहुत सारे एग्जाम्पल में पहला फ्लावर कल्टीवेटर, फ्लावर कल्टीवेटर हमारा Primary Sector में आएगा। मैंने पहले ही इसे बांट दिया है, बुक में तो अलग अलग वो बटा हुआ है। फ्लावर कल्टीवेटर यानी जो फ्लावर की खेती करते हैं तो वो Primary Sector में आएंगे। फिशरमैन जो डायरेक्ट फिश को पकड़, मछली मतलब जो मछुआरे होते हैं वो तो डायरेक्ट उनका है, वो कहीं से तो लाते होते हैं तो है नहीं, तो वो भी Primary Sector में है। गार्डनर पेड़ पौधे का जो देखभाल करते हैं वो भी Primary Sector में ही है। बी कीपर, वो भी मतलब एक तरह से बी मतलब यानी मधुमक्खी या मधु का उत्पादन करते हैं डायरेक्ट, तो वही Primary Sector में ही आएंगे। Secondary sector tailor, tailor secondary sector में क्यों आएगा? क्योंकि वो कपड़े की मैन्युफैक्चर, कपड़े को मतलब कपड़े से वो आपके लिए शर्ट बनाता है। उसी तरह बास्केट वीवर, जो बांस वांस लेके कहीं से बांस यदि आया तो उसको काट कूट के वो आपके लिए बास्केट बनाता है, तो वो भी Secondary Sector में आएगा। उसी तरह factory workers in a match factory, जो भी काम करने वाले लेबरर हैं, जो मैच फैक्ट्री में काम हो रहा है, मैच फैक्ट्री में लकड़ी कहाँ से आएगी भाई? Primary Sector से। तो और मैच उसका प्रोड्यू मैच वो लकड़ी का इस्तेमाल करके कहीं से फास्फोरस आ रहा है उसका इस्तेमाल करके वो आपके लिए मैच बना रहे हैं, तो वो Secondary Sector में आएंगे। फिर पॉटर, पॉटर भी Secondary Sector में आएगा। क्यों? क्योंकि मिट्टी का वो उत्पाद मतलब मिट्टी को पहले कोई लाता है, उसका वो लोग उसमें मैन्युफैक्चर मतलब उसको मिट्टी को साफ सफाई करते हैं, उसका इस्तेमाल घड़ा बनने योग्य उसको बनाते हैं, तभी उसके बाद वो इसका इस्तेमाल करते हैं, तो वो भी Secondary Sector में आएंगे। फिर है Tertiary Sector. ये आप इसमें एक सबसे पहला एग्जांपल मिल्क वेंडर का है। तो मिल्क मिल्क का मैं जब हम लोग dairy Sector का जब पढ़ रहे थे तो उसमें मैंने बोला था कि dairy Sector ऐसा है कि उसमें प्राइमरी और सेकेंडरी और टर्सरी दोनों जुड़ा रहता है। कैसे? प्राइमरी जो दूध दे, ग्वाला जो दूध दूह के बेच दिया वो Primary Sector का हो गया। उसी दूध को लेके अमूल ने पेड़ा बनाया, दही बनाया, छाछ बनाया, पनीर बनाया, तो वो क्या हुआ, उस दूध का इस्तेमाल करके अलग अलग जो प्रो, प्रोसेसिंग हो गया तो वो Secondary Sector का हो गया। और वही चीज़ को लेके कोई रिटेलर उसको या कोई मिल्क वेंडर उसको बेच रहा है तो वो Tertiary Sector का हिस्सा हो गया। प्रीस्ट, प्रीस्ट भी आपको पूजा करवा रहा है, पूजा उसका कोई प्रोड्यूस तो है नहीं। जनरली से सबसे फाइनल एक चीज़ ये जान लीजिए कि जो Tertiary Sector है कोई उत्पादन नहीं करता है, वो सिर्फ आपको सर्विस प्रोवाइड करता है, या हो सके किसी का सर्विस सामान लेके आपको बेचता है, वो कोई चीज़ का मैन्युफैक्चरिंग नहीं करता है। ये आपके मतलब ये ये समझ लीजिएगा तो Tertiary Sector को डिफाइन करना बहुत आसान है। इसी तरह Primary Sector क्या करता है कि किसी भी चीज़ को नेचुरल सोर्सेज से ला के देता है। और Secondary Sector क्या करता है कि जो नेचुरल सोर्सेज से जो चीज़ प्रोड्यूस की गई है या लाई गई है उसको कुछ अपने फैक्ट्री में या वर्क कुछ अपना कारीगरी दिखा के उसमें कुछ जो मैं, मैं जो प्रोडक्ट बनाता है वो Secondary Sector में आता है। ठीक, तो प्रीस्ट का क्यों से Tertiary sector में आ गया? प्रीस्ट, प्रीस्ट तो पूजा करवाता है तो वो आपके मन की संतुष्टि के लिए देता है, वैसा तो नहीं कि कुछ आपको उसके बदले में भगवान का आशीर्वाद आपको एक डिब्बा में दे देता है और उसको लेके आप अपने सर पे लगा लेते हैं, ऐसा तो नहीं होता है। प्रीस्ट, प्रीस्ट तो सिर्फ आपके मन की शांति के लिए कि हाँ भाई भगवान आपको आप पे खुश रहें, कोई उसका फिजिकल फॉर्म तो वो नहीं देता है, आपके मेंटल फॉर्म के रूप में ही देता है। उसी तरह कुरियर सर्विस, कुरियर सर्विस भी है, क्या करता है, आप उसको लिख के देते हैं, स्टाम्प लगा के देते हैं तो वो ले जाता है एक जगह से फिर दूसरे जगह पहुंचा देता है, उसका उसमें भी कोई प्रोड्यूस नहीं है। मनी लेंडर, मनी लेंडर क्या कर रहा है, एक तरह से पैसा Banking सर्विसेज की है, या पैसा भी नहीं होता आजकल, पैसा का भी एक तरह से कहिए तो फिजिकल फॉर्म तो कोई पैसा है नहीं, पैसा एक तरह से भरोसा है जो रिजर्व बैंक का है, तो वो उसको आपको एक तरह से दे रहा है कि भाई ये लीजिए कम से कम इंटरेस्ट रेट में, या जो, जो, जो इंटरेस्ट रेट वो दे, और उसके तरह से आपको Banking सर्विसेज एक तरह से प्रोवाइड करा रहा है। उसका भी तो कोई अपना प्रोड्यूस है नहीं, पैसा भी उसका नहीं, पैसा भी रिजर्व बैंक का है, भरोसा भी रिजर्व बैंक का, और उसी भरोसे के बदले आपको वो रिजर्व ये दे रहा है कि हाँ भाई इस जो हम दस रुपया दे रहे हैं, इस दस रुपया का कुछ वैल्यू है जो हमको रिजर्व बैंक गारंटी करता है, इस आदमी को देंगे दस के जगह हमको बारह रुपये देगा तो दो रुपया में कम मेरा इनकम हो जाएगा, तो इसमें कोई प्रोड्यूस तो नहीं हुआ। तो मैं मनी लेंडर भी जो है वो Tertiary sector में आएगा, एक तरह से Banking का काम है। एस्ट्रोनॉट, एस्ट्रोनॉट भी आपको कोई प्रोड्यूस तो नहीं देता है, वो रॉकेट Secondary sector में बना हुआ है, सेकेंडरी फ्यूल जो है प्राइमरी, Primary sector से आया था, उसको प्रोसेस करके Secondary sector में आपके रॉकेट के लिए ईंधन बनाया गया, फ्यूल बनाया गया, और वो लेके जाता है अंतरिक्ष में, रिसर्च करता है। रिसर्च भी कोई मतलब फिजिकल तो डाटा है, फिजिकल चीज़ तो है नहीं, वो जो भी डाटा है वो एनालाइज किया, उसको लेके आया। ऐसा तो नहीं कि वो आ, मतलब कुछ वहाँ पहले से मतलब वहाँ गया तो एस्ट्रोनॉट वहाँ से जाके कुछ नया चीज़ बना के ले आता है, ऐसा तो नहीं होता है। उसी तरह कॉल सेंटर एम्प्लॉय, वो भी आपके मतलब एक एस्ट्रोनॉट भी आपके लिए डाटा कलेक्शन का जरिया है। जो, जो हम लोग नॉर्मली डाटा कलेक्शन हम लोग, हम लोग करते हैं तो अपने आसपास करते हैं, एस्ट्रोनॉट समझिए कि स्पेस में जाके करता है। थर्ड, इसमें लास्ट जो ऑप्शन है कॉल सेंटर एम्प्लॉय, वो भी एक तरह से सर्विस ही प्रोवाइड कर रहा है आपको। यदि मोबाइल में कुछ प्रॉब्लम हुआ, बैंक में कुछ प्रॉब्लम हुआ, या किसी और चीज़ में जो प्रॉब्लम हुआ, वो कॉल सेंटर एम्प्लॉय वहाँ से फ़ोन करके आपको उसे, उसका सॉल्यूशन देता है और आप नए नए प्रोडक्ट के बारे में बताता था, वो भी आपको कोई प्रोड्यूस फिजिकल फॉर्म में नहीं देता है। तो ये सब हुए आपके Tertiary sector के जो डिवाइड, जो आपके टेबल में जो दिया हुआ है उसका अलग अलग जो डिवीजन है। इसे धीरे धीरे आप लोग समझने की कोशिश करिएगा, इसे समझ में आएगा। जो नहीं समझ में आएगा मैं बार बार कहता हूँ, आप क्वेश्चन पूछिए, मैं आपको बताऊँगा। अब हम लोग ये तीन सेक्टर्स, जो तीनों सेक्टर हुए हमारे प्राइमरी, सेकेंडरी और Tertiary sectors, ये तीनों सेक्टर को हम लोग कंपेयर करेंगे।
तीनों सेक्टर को कंपेयर कैसे करेंगे? तो तीनों सेक्टर को हम लोग ऐसा तो नहीं कर सकते हैं कि हाँ भाई इतना के यहाँ से अनाज उत्पाद उत्पाद ये ये हुआ, यहाँ से प्रोड्यूस इतना हुआ और यहाँ से सर इतना बार ट्रक चला, इतना यहाँ से लोग दूसरे जगह गए, तो उसका कोई हम लोग को मोनेटाइज करना होगा, यानी उसको पैसा के टर्म में कन्वर्ट करना होगा। तो ये ये काम कौन करती है? हमारे यहाँ, हमारे देश में एक CSO है, सेंट्रल स्टैटिस्टिक Statistics Office, जो हर सेक्टर के उत्पादन को यानी प्रोड्यूस को मॉनेटरी टर्म में कैलकुलेट करती है और फिर हम लोगों को बताती है कि Primary sector का कितना टोटल इनकम है, secondary sector का टोटल ग्रो कितना इनकम है और Tertiary sector का कितना इनकम है। तो हम लोग इसके बारे में आगे बढ़ते हैं। The value of final goods and services produced in each year during a particular year provides the total production of the The value of final goods and services produced in each sector during a particular year provides the total production of the sector for that year. बोल रहा है कि हर सेक्टर में जो final goods का जो वैल्यू होता है वो उस सेक्टर के प्रोड्यू उस सेक्टर के टोटल प्रोडक्शन के बारे में बताता है। अब आइए, the sum of production in three sectors give what is called GDP. आपने GDP का नाम सुना होगा। GDP क्या कहते हैं? ये जो तीनों सेक्टर का जो जितना प्रोड्यूस हुआ उसका जो वैल्यू हुआ मॉनेटरी टर्म में, उसको टोटल यदि कर देंगे एक साल का तो वो देश का GDP के रूप में आ जाएगा। It is the value of all final goods, मतलब जो final goods हम लोग के यहाँ इस्तेमाल हो रहा है, जैसे यदि कॉटन की खेती हो रही है तो उससे बना कपड़ा का जो final goods के रूप में जो इस्तेमाल हुआ उसका जो दाम हुआ वो हमारा कैलकुलेट किया जाएगा। ऐसा नहीं कि हर स्तर पर उसको कैलकुलेट किया जाएगा कि खेती के पास से, किसान के पास से दस रुपये में निकला, मिल के पास गया तो वहाँ से दस रुपये का चीज़ बीस रुपया हो गया, और मिल से कपड़ा टे मतलब बनाने वाली कंपनी के पास गया तो वहाँ वो बीस रुपये का चीज़ पचास रुपये हो गया। तो वैल्यू जब हम लोग GDP क्या कैलकुलेट करेंगे तो वो जो पचास रुपया है सिर्फ उसी का करेंगे। ऐसा नहीं कि पचास प्लस तीस प्लस दस, पचास तीस अस्सी प्लस दस नब्बे, ऐसा नहीं करेंगे। तो यानी जो final goods हम लोग इस्तेमाल करते हैं तो उसको उसी का सिर्फ कैलकुलेशन होता है। तो it is the value of all final goods and services produced within a country during a particular year. GDP क्या है? It is the value of all final goods, जो हमारे देश में जो पूरा जो भी final goods इस्तेमाल होता है या सर्विसेज जो इस्तेमाल होती है उसका जो भी वैल्यू है एक साल देश में एक साल के अंदर जो हुआ उसको हम लोग देश की GDP कहते हैं। GDP shows how big the economy is. GDP दिखाती है कि किसी भी देश की इकोनॉमी कितनी बड़ी है।
और the Central Statistics Office under the Ministry of Statistics and Programme calculates the GDP of India. तो India की GDP कौन कैलकुलेट करती है? CSO, Central Statistics Office, जो किसके अंदर है? Ministry of Statistics and Programme के अंदर। अब आइए हिस्ट-, हमारे सेक-, जो तीनों सेक्टर हुए हिस्टोरिकल चेंजेज उसमें कैसे आए, मैं जो मैंने ये बनाया स्लाइड उसमें आप देख सकते हैं। उसमें मैं तो इसमें ये बताया गया है कि शुरुआत से जब इतिहास में मतलब खेती मूलतः हम लोग के यहाँ देश कोई किसी भी देश की इकोनॉमी के लिए में मतलब Agriculture ही एक मेन, अ, इनकम का सोर्स था। उस समय बिजनेस तो बहुत बड़ी थी, मतलब इतिहास को यदि हिस्टोरिकली देखा जाए तो उस समय बिजनेस भी बहुत ज़्यादा आपस में मॉनेटरी टर्म में नहीं होता था, बार्टर सिस्टम चलता था। मैन्युफैक्चरिंग के लिए मतलब फैक्ट्रीज बहुत कम थी। फैक्ट्रीज तो जनरली इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के बाद वेस्टर्न वर्ल्ड में आई और हम लोग के यहाँ भी उसी का धीरे धीरे ट्रिकल डाउन इफेक्ट हुआ और हम लोग के यहाँ उसके बाद धीरे धीरे आया। तो, तो, तो यही बता रहा है कि शुरुआत के समय में क्या था, हम लोग के यहाँ Agriculture बेस्ड इकोनॉमी थी। तो शुरुआत में जो GDP हम लोग का था उसमें बहुत ज़्यादा वे हिस्सा Agriculture का होता था। और पर आज के देश, आज के रूप में देखा जाए तो GDP का हिस्सा बहुत Agriculture का बहुत कम हो गया है। उसी तरह सेकेंडरी जो सेक्टर हुआ, Primary sector का जो उसमें बहुत ज़्यादा था हिस्टोरिकली, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के बाद secondary sector का बहुत ज़्यादा हुआ। और secondary sector इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन और आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के डेवलपमेंट के बाद और ट्रेडिंग के जो नए नए रूट्स, अ, देश विदेश में हो गए, हवाई जहाज़ से ट्रेडिंग होने लगे, बड़े बड़े शिप से जो ट्रेडिंग होने लगे, तो Tertiary sector का वैल्यू पूरे वर्ल्ड इकोनॉमी में अभी सबसे ज़्यादा है। तो उसी तरह इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के चलते Banking का बहुत ज़्यादा वैल्यू है। ए, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के चलते ही आप लोग इन्फॉर्म मतलब, ए, कुरियर सर्विसेज और ये सभी और भी जो, ए, आईटी से जुड़ी मोबाइल सर्विसेज, ये सब का ज़्यादा वैल्यू किसी भी इकोनॉमी में बढ़ता चला गया और बढ़ता ही जा रहा है। तो बोल रहा है since the dawn of the history primary sector was very much prominent in country's wealth. शुरुआत मतलब जब से हम लोगों ने खेती करनी शुरुआत की होगी तब से Primary sector खेती ही हम लोग का पैसे का एकमात्र बहुत बड़ा स्रोत था और खेती से ही हम लोग, अ, मतलब किसी भी देश की इकोनॉमी चलती थी। लेकिन जब सी फेयरिंग ट्रे-, ट्रेडर्स आए, मतलब एक जगह से दूसरे जगह समुद्री रास्ते बनने खोजने शुरू हो गए और बाद में इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन आया, तब क्या हुआ, Tertiary sector grew at a alarming rate, Tertiary sector तेजी से बढ़ा। फिर then came industrial revolution which gave a large push to the secondary sector and the tertiary sector.
जब इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन आया तो Secondary sector और Tertiary sector दोनों को बहुत बड़ा पुश मिला, बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला और वो लोग Primary sector को एकदम ओवरकम कर गए। आज के डेट में IT और प्लेन और ये बहुत सारे जो Transport का जो सिस्टम बहुत अच्छा हो गया है, उन सब के बदौलत Banking, IT sector, Transport sector यानी service sector overall primary और सेकेंडरी दोनों को सुपरसीड कर चुकी है। हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे कि हम लोग के देश का इकोनॉमी का दिखा रहा है कि ये जो ग्राफ है, हम लोग ग्राफ वन उसमें देख रहे हैं, हम लोग पढ़िएगा GDP by primary, secondary and tertiary sector. उन्नीस सौ ये हम लोग ग्राफ में दो चीज़ दो साल का दिया हुआ है, एक सेवेंटी थ्री सेवेंटी मतलब seventy financial year seventy three seventy four and financial year thirteen and fourteen. तो देखिए कि उस समय हम लोग के देश की इकोनॉमी का जो लगभग पाँच लाख करोड़ के रूप में हम लोग के देश की इकोनॉमी होगी, उसमें लगभग पाँच लाख करोड़ में लगभग तीन लाख करोड़ जो थी देश की इकोनॉमी वो Agriculture से थी। या और ये तो यदि पूरे का हिसाब लगाया जाए तो लगभग फोर्टी परसेंट से फिर से ज़्यादा वो खेती पे डिपेंडेंट थी। फिर उसमें से यदि दो लाख दो लाख से या दो लाख करोड़ जो होगी वो सिर्फ छः लगभग छः लाख करोड़ की इकोनॉमी उस समय थी। तो दो लाख की जो दो लाख करोड़ की इकोनॉमी हमारी Secondary sector से यानी manufacturing बहुत कम था। फिर Tertiary sector जो थी जो खे, खेती से Agriculture से थोड़ी कम थी और वो उसका लगभग अढ़ाई या तीन के आसपास में मतलब उसका वैल्यू होगा। यानी ये हम मतलब ओवरऑल ये दिखाने की कोशिश कर रहा है कि हमारा Agriculture जो था उस समय यानी Primary sector जो था बहुत ज़्यादा था, बहुत ऊपर था पर सेकेंडरी और टर्सरी के रिस्पेक्ट में। पर जब वही थर्टीन और फोर्टीन में हम लोग आते हैं फाइनेंशियल ईयर में, आज जहां हमारी पचपन लाख करोड़ की इकोनॉमी के उस समय को जो दिखा रहा है, उसमें हम देख सकते हैं कि हमारे Primary sector की इकोनॉमी एक लाख करोड़ से भी थोड़ी सी एक लाख करोड़ से कम है। Secondary sector की इकोनॉमी कितनी है, लगभग दो लाख करोड़, मतलब लगभग दो लाख करोड़ के आसपास में है। और Tertiary sector यानी service sector की इकोनॉमी कितनी है हमारी, लगभग ये पच्चीस लाख करोड़ के आसपास पहुंची हुई है। तो हम लोग यहाँ से डिफरेंस से हम लोग पता अंदाज लगा सकते हैं कि Tertiary sector हमारा कितना तेज़ी से आगे बढ़ा है। इसमें और आगे भी कुछ हमने पॉइंट्स नोट किए हैं, वो भी देख लेते हैं। एज country develops, जैसे देश बढ़ता है, मतलब कैसे ये ग्रोथ हुआ अलग-अलग सेक्टर का, उसके बारे में थोड़ी सी चर-, थोड़ा सा चर्चा किया गया है। As country develops, Basic services such as hospitals, educational institutions, post and telegraph services, police stations, courts, village administrative offices, municipal corporation, defence, transport, bank, insurance company etc develop along with it. शुरुआत में आप जान, यदि आपको याद होगा तो यदि रेलवे का को टिकट कटाने के लिए बहुत कम फैसिलिटी होती थी। आप आज ऑनलाइन हो गया तो टिकट आराम से घर से ही कटा ले रहे हैं, उसका वॉल्यूम भी बढ़ता चला गया, रेलवे का भी डेवलपमेंट होता चला गया। बैंक के लिए एक काम यदि बैंक में करना हो तो उसके लिए घंटों घंटों, एक दिन दो दिन हो सके कभी कभी महीनों चक्कर लगाने पड़ते थे। आज Banking की फैसिलिटी अच्छी हो गई है, हर घर, हर गांव गांव में लगभग बैंक पहुंच चुके हैं। तो Banking का फैसिलिटी बढ़ा, डेवलपमेंट बढ़ा, बैंक ज़्यादा होते चले गए तो service sector का डेवलपमेंट होता चला गया। उसी तरह ए, ए, पुलिस उलिस जो हम लोग का पुलिस डिपार्टमेंट है या हेल्थ डिपार्टमेंट है, नए नए हॉस्पिटल सरकार के तरफ से वे भी आगे बढ़ते जा, आते जा रहे हैं। प्राइवेट हॉस्पिटल भी बहुत सारे आते गए हैं, क्योंकि जो डिमांड है उसके अनुसार प्राइवेट लोग भी काम करते हैं। तो उसी तरह स्कूल्स भी केवल पहले सरकारी हुआ करते थे, अब प्राइवेट स्कूल्स भी होते चले गए हैं। फिर उसी तरह ए, आज डी ओ, डी एम ऑफिस या सर जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसेज हैं, जो पहले छोटे-छोटे क्वार्टर से चला करते थे, आज बड़े-बड़ी बिल्डिंगों में तब्दील होते चले गए हैं। तो डिफेंस का जो बजट हम लोग का उस समय हुआ करता था, तो पूरे इकोनॉमी का वो, वो यदि आज देखा जाए तो पूरे इकोनॉमी का 25% होता है, जो उस समय के टोटल बजट, पूरे टोटल बजट से बहुत ज़्यादा हो गया है। तो ये जो अलग-अलग सेक्टर का जैसे जैसे देश का डेवलपमेंट होता है, हर सेक्टर धीरे-धीरे डेवलप करता है। तो जब यदि वो सेक्टर डेवलप कर रहा है तो लोगों को एम्प्लॉयबिलिटी उस सेक्टर में बढ़ती है, पैसा उसमें ज़्यादा इनकम होना शुरू हो जाता है और ओवरऑल वो सेक्टर ग्रो करता जाता है। यानी जनरली Tertiary sector जो है, आप जैसे जैसे आप इकोनॉमी ग्रो की, आपका डिमांड बढ़ता गया। आज आपके पास 100 रुपया है, कल यदि 200 रुपया हो जाएगा तो पहले उस 100 रुपया में आप सिर्फ रोटी कपड़ा मकान के बारे में सोचते थे। जब 200 हुआ तो उस 100 रुपया में आप कहीं मूवी के लिए भी सोचते हैं, फिर कभी बाहर पार्क में घूमने के लिए सोचते हैं, फिर कभी देश विदेश में पर्यटन के लिए भी सोचते हैं, टूर के लिए भी सोचते हैं। तो यही बता रहा है कि जैसे जैसे इकोनॉमी बढ़ती है, लोगों का वेल्थ बढ़ता जाता है, तो लोग भी सर्विस ज़्यादा डिमांड करते हैं। हेल्थ के लिए भी उसी तरह डॉक्टरी, डॉक्टर के भी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, ज़्यादा से ज़्यादा लोग अपने हेल्थ पे खर्च करते हैं। तो ये बता रहा है कि देश की इकोनॉमी के साथ साथ Tertiary sector का भी डेवलपमेंट ज़्यादा होता है। सेकेंड में है the development of agriculture and industry leads to the development of services and such as trade, transport, storage and like that we have already seen. वही बोल रहा है कि सिर्फ डेवलपमेंट होने से सिर्फ Tertiary sector इसलिए भी नहीं बढ़ता है कि इससे सिर्फ डिमांड बढ़ गया है, लोगों को खरीदने की क्षमता बढ़ गई है, इसलिए भी बढ़ता है कि डेवलपमेंट यदि ज़्यादा हो रहा है तो जो खेती एक बीघे में आज से दस सौ साल, दस साल बीस साल पहले होती होगी, नए नए इक्विपमेंट, ट्रैक्टर, थ्रेसर या फिटर या जो भी नए नए इक्विपमेंट हैं, नए नए फर्टिलाइज़र हैं, उसके चलते उस एरिया का भी उत्पाद बढ़ा, प्रोडक्शन बढ़ा, तो खेती भी, Agriculture भी और ज़्यादा ज़्यादा ये प्रॉफिटेबल होती चली गई। उसी तरह एक हम लोग क्या इंडस्ट्री भी और ज़्यादा लगता चला गया। तो ये सब भी मिलाकर, ये सब के चलते भी हम लोग के यहाँ Tertiary Sector के जो ट्रांसपोर्टेशन का जो डेवलपमेंट हुआ, वो ये दोनों भी उसमें सहयोग करते रहा, क्योंकि वो दोनों का भी डिमांड रहा ट्रांसपोर्टेशन का, तो ट्रांसपोर्टेशन हम लोग के यहाँ और बढ़ता गया। रोड्स नेटवर्क बढ़ते गए तो दूर दूर इलाकों में भी लोग ज़्यादा से ज़्यादा अपना सामान एक जगह से दूसरी जगह गुड्स भेजना शुरू कर दिए। अब आगे बढ़ते हैं, जो नेक्स्ट स्लाइड है उसमें हम लोग देखेंगे कि हमारा GDP का जो टोटल हंड्रेड परसेंट के रूप में किसका कितना शेयर था उसके बारे में पढ़ेंगे। तो इसमें और भी देखिए कुछ, इसके पहले जो हमारा इम्पोर्टेंस था Tertiary Sector का प्रोडक्शन और उसके बारे में जो हम लोग अभी पढ़ रहे थे उसमें और आगे देखते हैं, उसमें और रीजन क्या है Tertiary Sector का ग्रो करने का। As income level rises, certain sector of people start demanding many more services like eating out, tourism, shopping, private hospital, private school, professional training, etc. तो जैसे जैसे सर्विसेज बढ़ेंगे, पैसा बढ़ेगा, तो जो जिनके पास पैसा है तो वो लोग और अच्छी सर्विसेज चाहेंगे, तो वो सर्विसेज उनके मेंटल या एक तरह से साइकोलॉजिकल नीड को पूरा करती है। जैसे कि बाहर रेस्टोरेंट में जाके खाना खाना, तो जितना ज़्यादा लोग बाहर खाने जाएंगे तो रेस्टोरेंट का सेक्टर उतना बढ़ेगा, यानी वो बढ़ेगा तो यानी service sector को वो बढ़ा रहा है। उसी तरह टूरिज्म का हम मैंने चर्चा किया था, घूमने देश विदेश या इंडिया में इधर उधर जाएंगे। शॉपिंग, पहले हम लोग सीजनल शॉपिंग किया करते थे दशहरा और होली के समय, तो आज शॉपिंग मतलब सस्ता भी होता गया और लोगों के पास पैसा ज़्यादा आ रहा है तो शॉपिंग हम लोग अन्य समय पे भी कर लेते हैं। सीजन हम लोग किसी सीजन या किसी पर्व का इंतज़ार जनरली नहीं करते हैं। कोई कोई बहुत सारे लोग तो ऐसे भी मतलब मंथ में भी एक दो बार शॉपिंग के लिए जाते हैं। शॉपिंग के अलावा भी यदि मान लीजिए जैसे पहले लोग रोटी के रोटी सब्जी दाल भात में जी लेते थे, तो हाँ भाई नहीं, कभी कभी बिस्किट खाने का मन करता है, कभी कभी चॉकलेट खाने का मन करता है, तो वो भी एक शॉपिंग का ही हिस्सा हुआ। फिर उसी तरह हॉस्पिटल पहले भी थे, परंतु आपके पास पैसा है तो कौन लाइन लगने जाए, तो उसके लिए आप प्राइवेट हॉस्पिटल जाएंगे चाहेंगे, प्राइवेट स्कूल्स चाहेंगे, प्रोफेशनल ट्रेनिंग चाहेंगे कि हाँ भाई टाइम नहीं मिल पाता है कौन काम से, तो जिम में आप जिम जाना चाहेंगे, आप स्मार्ट दिखना चाहेंगे, ऑफिस में अलग दिखना चाहेंगे तो उसके लिए अच्छे अच्छे सलून्स में जाएंगे। तो ये सब जैसा ऐसा लोगों के बीच पैसा बढ़ता है तो इस service sector में ये सब चीज़ की भी डिमांड बढ़ती जाती है।
Over the past decade or so, certain new services such as those based on the information and communication technology have become important and essential. बोल रहा है कि ये लास्ट दस सालों में जैसे जैसे पैसा बढ़ा और जैसे जैसे डेवलपमेंट बढ़ा तो कई नए सर्विसेज जो आईटी कंपनी आईटी पे बेस्ड थे वो सभी इम्पॉर्टेंट बनते गए और इसेंशियल बनते गए। आज आपका मोबाइल जो है दो उन्नीस सौ नब्बे बानवे में यदि ये हमारी नेसेसिटी नहीं थी हमारा मोबाइल, लेकिन आज वो नेसेसिटी बन गई है। इंटरनेट वो नेसेसिटी नहीं थी परंतु आज वो नेसेसिटी बन गई है। उस तरह नेट Banking नेसेसिटी नहीं थी पर आज नेसेसिटी बन गई है। रेलवे टिकट मोस्ट ऑफ जो आप लोग स्टूडेंट हैं शायद ही अब काउंटर पे जाते होंगे रेलवे टिकट कटाने, आज वो ऑनलाइन नेट नेट जो रेलवे टिकट है वो नेसेसिटी बन गई है। तो यही बोल रहा है कि ये सब चीज़ समय के अनुसार, टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट के अनुसार, उसी तरह टीवी जो पहले लोग रेडियो में खुश हुआ करते थे अब टीवी नेसेसिटी बन गई है। तो समय के अनुसार ये सब चीज़ ज़रूरत के साथ साथ डिमांड भी बढ़ाती है कोई भी चीज़ की। अब से ग्राफ टू में हम लोग देखेंगे कि हमारा जो सेक्टर है वो सब कैसे टोटल इकोनॉमी का कितना परसेंट अब ले चुका है। तो फिर से एक बार हम लोग Primary sector secondary sector का फर्स्ट वाला ग्राफ देखेंगे, फिर सेकेंड वाले में आएंगे। फर्स्ट वाले में देखेंगे कि हमारा जो इसमें मैं प्राइमरी ये सिर्फ ये देखना है कि जो हमारा Agriculture जो था आज जो सेवेंटी थ्री सेवेंटी फोर में सबसे ऊपर था मैं देश के प्रोडक्शन मतलब टोटल इनकम में, वो थर्टीन फोर्टीन में आके सबसे नीचे हो गया। और उसी तरह शेयर कितना बढ़ा, हमारे देश का GDP का हंड्रेड परसेंट यदि टोटल शेयर है तो हम लोग साफ देख सकते हैं कि हमारे देश के GDP का सेवेंटी थ्री सेवेंटी फोर में फोर्टी परसेंट हिस्सा खेती का था, टेन परसेंट हिस्सा मैन्युफैक्चरिंग का था और सिर्फ फिफ्टी परसेंट हिस्सा जो था वो service sector का था। मतलब उसमें भी service sector तो आगे ही था लेकिन Agriculture का भी महत्व तो अच्छा खासा था। और वही थर्टीन फोर्टीन में जाएंगे तो खेती सबसे नीचे आ गई, manufacturing खेती से ऊपर हो गई। खेती कहाँ आ गई, लगभग ग्यारह परसेंट के आसपास में, manufacturing लगभग ट्वेंटी परसेंट के आसपास में पहुंच गई और रेस्ट जो हो गया वो service sector ने हमारे देश के इकोनॉमी का ले लिया। और इसका एक और रीज़न है कि हम लोग आज आईटी इंडस्ट्री, आईटी क्षेत्र में दुनिया के गिनी चुनी शक्तियों में गिने जाते हैं, तो इसलिए आईटी इंडस्ट्री हम लोग का बहुत बड़ा रेवेन्यू जनरेशन कर रहा है। तो और मोबाइल और इंटरनेट के टेक्नोलॉजी, मोबाइल इंटरनेट यूजर्स भी हम लोग के यहाँ देश में दुनिया में सबसे ज़्यादा हैं। तो ये सब चीज़ों से ये सब चीज़ में डेवलपमेंट, service sector में डेवलपमेंट होना लाजमी है। अब आगे बढ़ेंगे।
अब बोल रहा है ग्राफ थ्री हम लोग का है, उसमें हम लोग देखेंगे कि किस सेक्टर में सबसे ज़्यादा लोग एम्प्लॉयड है। Tertiary sector सेक्टर के बारे में, तीनों सेक्टर के बारे में हमने शुरुआत में पढ़ा कि कौन क्या होते हैं, दूसरे में हमने पढ़ा कि तीनों सेक्टर में कौन ज़्यादा पैसा दे रहा है। पर अब ये देखिए, ये इसमें हम लोग देखेंगे कौन से सेक्टर में अभी भी लोग ज़्यादा एम्प्लॉयड हैं। देखिए ग्राफ थ्री शोज, जो हम लोग ग्राफ थ्री है वो दिखाता है कि 77-78 में देश के 71% लोग AGRICULTURE में एम्प्लॉयड थे, 11% लोग manufacturing में एम्प्लॉयड थे और 18% लोग सर्विस में एम्प्लॉयड थे, यानी Tertiary sector में एम्प्लॉयड थे। उसके बगल में एक आज लेकिन वही विडम्बना ये है कि देश का सबसे कम पैसा मतलब ये देती है AGRICULTURE सेक्टर देती है, लेकिन आज के डेट में भी सबसे ज़्यादा लोग एम्प्लॉयड किसमें हैं, AGRICULTURE सेक्टर में 44%। तो और उसके बाद है टर्सरी से secondary sector में 25%, और सबसे ज़्यादा जो पैसा देने वाली है Tertiary सेक्टर, वहाँ सिर्फ 31%। तो इसी के बारे में ये जो हम लोग का जो प्रॉब्लम है उसके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे आगे। तो जो ये जो, जो पॉइंट्स मैंने नोट किया वो पहले एक बार पढ़ दूँ। It is not because enough jobs were created in the secondary and tertiary sector. बोल रहा है कि ये जो हम लोग के यहाँ ए, ए, बोल रहा है कि जो खेती से खेती के में AGRICULTURE सेक्टर में आज भी उतने ज़्यादा एम्प्लॉयड लोग क्यों हैं, क्यों? क्योंकि सेकेंडरी और Tertiary सेक्टर में हम लोगों ने जॉब क्रिएशन बहुत कम किया, जो ज़रूरत आया उससे किया, हम लोग बहुत ज़्यादा जॉब क्रिएशन नहीं किया। उसका असर क्या हुआ कि आज ही बहुत सारे लोग खेती में ही उलझे पड़े हैं। खेती, खेती को इसलिए, इसलिए भी कहा जाता है कि खेती अंडर एम्प्लॉयड सेक्टर हमारे इकोनॉमी का है, यानी उस खेती में जो काम करने वाले लोग हैं, यदि एक खेती में दस लोग काम कर रहे हैं एक खेत में, तो उस दस लोग में जो खेती का काम हो रहा है, हम लोग मशीनरी का इस्तेमाल कम करते हैं। आज भी पुराने तरीके से, रूडिमेंट्री तरीके से जो खेती कर रहे हैं, छोटे-छोटे खेतों में काम होता है, तो हमारे जो दस लोगों की जो एम्प्लॉय मतलब योग्यता है उसके अनुसार वो काम नहीं है। वो, वो काम दस लोगों का जो काम है वो पाँच लोग या चार लोग भी कर सकते हैं। बाकी जो छः लोग हैं वहाँ का उनका काम या उनका समय बिना वैल्यू का बर्बाद हो रहा है। तो उसी को आगे भी पढ़ेंगे, इसका एक बहुत अच्छा टर्म दिया है, आगे पढ़ेंगे। Even though industrial output और the production of goods went up by more than nine times, बोल रहा है कि इंडस्ट्रियल आउटपुट जो हमारा है उस समय से आज तक में नौ गुना से ज़्यादा बढ़ गया है, पर मशीनरी के चलते और भी कई हम लोगों ने जो फॉरवर्ड थिंकिंग नहीं रखी उसके कारण क्या हुआ कि हमारा जो एम्प्लॉय एम्प्लॉयमेंट जनरेशन उस रेट से नहीं बढ़ा। आज 9 गुना ज़्यादा लोग उस रेंज में, उस एक सेक्टर में नहीं काम कर रहे हैं। देखिए कहाँ उस समय ग्यारह गुना, ग्यारह प्रतिशत लोग काम कर रहे थे और आज 25% काम कर रहे हैं, तो ज़्यादा दोगुना सिर्फ हुआ, यानी दोगुना से थोड़ा सा ज़्यादा है, डबल हुआ है लोगों की एम्प्लॉयबिलिटी Secondary sector में। Tertiary sector में तो वो डबल भी नहीं हुआ है, तो 18 में वहाँ 18% लोग काम कर रहे थे, अब 31% हुए, यानी, अ, एट, एटीन टू, टू जा थर्टी सिक्स होगा, मतलब यानी सेकेंड ये दोगुना भी नहीं हो पाया। यानी हम लोग टर्सरी और Secondary sector में जॉब एम्प्लॉयबिलिटी यानी एम्प्लॉयमेंट हमने बहुत ज़्यादा जनरेट नहीं किया। उसी का असर है कि कम पैसा देने वाले Primary sector में आज भी ज़्यादा से ज़्यादा लोग काम कर रहे हैं। अब आगे आइए, इसको जो हम लोग को ये जो देख जो टर्म हम लोग डिस्कस कर रहे थे उसको क्या कहते हैं, disguised unemployment. Disguised under employment यानी छुपा हुआ अंडर एम्प्लॉयमेंट। मतलब इसके कहने का मतलब क्या हुआ कि हमको आपको लगा कि हाँ भाई रोजगार तो सबके पास है, खेती तो कर ही रहा है, परंतु क्या हुआ वो लोग जो खेती कर रहे हैं उसका वैल्यू यानी जो, जो काम 10 लोग, मतलब 2 लोग कर सकते थे उसी 2 लोग में पूरा 10 लोग लगा हुआ है, यानी वो 8 लोग या 7 लोग या 6 लोग जो हैं वो बिना काम, बिना मतलब उनके भी समय का सही उचित दाम नहीं मिल पा रहा है। तो वही उसमें भी कभी-कभी उन छः, छः महीने खेती का काम जनरली पूरे साल भर जोड़ा जाए तो बेसिक काम जो खेतों में होता है 4 महीने 5 महीने का होता है, बाकी 6 महीने वो उसी खेती के प्रोड्यूस पे जीवन बिताते हैं। तो वो क्यों, मान लिया जैसे धान का ही एग्जाम्पल लेते हैं, धान की खेती में शुरुआत में बुआई उआई के समय खे-, मतलब, अ, ये होता है, उसके बाद फिर 1 महीने बैठ जाइए, फिर पटवन उटवन होता है, फिर 1 महीने बैठ जाइए, फिर उसके बाद कटाई होती है। तो बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा गैप जो है, और लोग चुपचाप बैठे रहते हैं, उनके समय का सदुपयोग नहीं हो पाता है, यही अंडर एम्प्लॉयमेंट का कारण है। आगे इसमें बढ़ते हैं। There are more people in agriculture than it is necessary, so even if you are, if you move a few people out, यदि तो कुछ लोगों को उसमें से आप निकाल भी देते हैं, production will not be affected. In other words worker in agriculture sector are under employed. उसी तरह है कि the under employment can also happen in another sectors. बोल रहा है कि सिर्फ Agriculture Primary sector में ऐसा नहीं होता, सेकेंडरी में भी ऐसा होता है, टर्सरी में भी होता है। फॉर एग्जाम्पल लेबर का ही आप लोग देखते होंगे, हर कोने कोने पे बाजार समिति या कहीं भी देखते होंगे मोड़ पे जाके तो लेबर हर दिन सुबह 8 बजे 9 बजे खड़े रहते हैं। बहुत सारे ऐसे भी लोग होते हैं जिनको लेबर नहीं मिल पाता है, काम नहीं मिल पाता है। कुछ लोग होते हैं उनको डेली मिलता है, यानी कुछ जो दो यदि मान लिया महीने में वो दस दिन भी उनको काम नहीं मिला तो वो उनके दस दिन का जो समय का उपयोग देश ने नहीं किया, तो वो देश का मतलब देश में अभी भी वो अंडर एम्प्लॉयमेंट है। तो वही इस पॉइंट में है। This under employment can also happen in other sector. For example, there are thousands of casual worker in service sector in urban areas who search for daily employment. Many of them don't find work every day. Similarly, we see other people of the service sector on the street pushing a cart or selling something where they may spend the whole day but earn very little. आजकल देख सकते हैं बहुत सारा बहुत दिन ऐसा होता है कि मार्केट ही मंदा है, तो जो हर दिन चार सौ रुपये कमाता था कभी कभी वो सौ रुपये कमाता है, तो वो तीन सौ रुपये का जो उसका डिवैल्यूएशन हो गया, उसका कमाई का कमी हो गया, तो एक तरह से उसका एम्प्लॉयमेंट वो अंडर एम्प्लॉयमेंट हो गया, वो उसमें कोई वो कमा नहीं पाया, यानी उसके जो समय का उपयोग जो होना था जो पैसा जनरेट करने में वो नहीं हो पाया। Many of them don't find work every day. बहुत सारे लोग डेली काम नहीं कर मिल पाता है, ठेला वाला ही है तो मार्केट मंदा है तो ठेला उसको डेली दिन भर जो कभी कभी पूरा बिजी रहता है, दिन भर में छः सात सौ आठ सौ का कमाई कर लेता है, कभी कभी एक दो भाड़ा ही मिल पाता है, तो वो भी अंडर एम्प्लॉयमेंट है। Similarly we see other people of service sector on the street pushing cart. और मतलब यही बता रहा है कि जैसे हम यदि काम नहीं मिला, अपॉर्चुनिटी उनको नहीं मिली, तो उनका जो काम का जो बर्बाद बर्बादी हुई वो अंडर एम्प्लॉयमेंट का द्योतक है। This kind of under employment is hidden in contrast to someone who does not have a job and is clearly visual as under employed, unemployed. बोल रहा है कि ये एक कॉन्ट्रास्ट है कि कोई कोई ऐसे होते हैं कि जो रोजगार उनके पास है वो कमा कमा रहे हैं, लेकिन कुछ है कि कोई जो ऐसे भी लोग हैं जो बिना काम के चुपचाप घरों में बैठे हुए हैं, परंतु कुछ ऐसे भी हैं कि उनको काम है परंतु वो काम का उनका पूरा वैल्यूएशन नहीं हो पा रहा है। यानी मान ले लेबर ही है तो चार है चार सौ रुपया उसको मिलता है तो हर दिन उसको नहीं मिल पा रहा है, तो बारह हज़ार की जगह वो आठ हज़ार सात हज़ार कमा रहे हैं। और वही यदि तो ये तीन हज़ार चार हज़ार का जो गैप हुआ जो बारह हज़ार के कैलकुलेशन में, तो वो चार हज़ार करके यदि हम तीन चार लेबर का जोड़ दें तो समझ लीजिए कि वो एक हमारे एक लेबर का अनएम्प्लॉयमेंट एक तरह से कैलकुलेट हो गया। तो ये हमारे देश का डिसगाइज्ड अंडर एम्प्लॉयमेंट कहला रहा है, कहलाता है। तो हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्या एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने के लिए क्या कर सकते हैं, आपके बुक में जो सैम्पल दिया, एग्जाम्पल दिया हुआ है उसके बारे में। इसमें मनरेगा का इस्तेमाल सरकार ने किया वो बहुत अच्छा, उसी के बारे उसी से हम लोग अलग-अलग काम करवा सकते हैं। इम्प्रूव रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर, आज भी हम लोग के गांव में सड़क बहुत कमज़ोर हैं, ख़राब हैं, नालियों की बहुत ज़रूरत है, नाली या सड़क है तो सफाई साफ़ सफाई की ज़रूरत है, तो रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर सकते हैं।
खेती के लिए मोस्टली आज भी हमारे देश में रेन फेड ही व्यवस्था है, बारिश हुई तो ठीक है, नहीं तो ज़मीन का पानी निकालिए या वो भी सिस्टम नहीं है। तो हम लोग कनाल डेवलपमेंट, क्योंकि इतनी बड़ी आबादी आज भी हम लोग इतना खे बड़े स्तर पे खेती करते हैं, तो कनाल का डेवलपमेंट हम लोग इसी जो बेरोजगार अंडर एम्प्लॉयड लोग हैं उससे करवाएंगे तो ये हमारे देश का प्रोड्यूस बढ़ाएगा। हम लोग भी अमेरिका अमेरिका की तरह ज़्यादा से ज़्यादा अनाज उत्पादन करेंगे, देश विदेशों में बेच सकेंगे, हमारे देश में भी खुशहाली आएगी। अनाज का उत्पादन हुआ, उसके बाद उसके Storage की भी बहुत कमी है। कई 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 बार हम लोग न्यूज़ में देखते हैं कि बार अनाज प्रोड्यूस सरकार ने खरीद लिया है पर खुले मैदानों में छोड़ दिया है, सड़ रहे हैं। तो उसके लिए हम लोग कोल्ड Storage या बड़े बड़े वेयर हाउस यानी गोडाउन बना सकते हैं। तो ये सब कामों में जो हमारे अंडर एम्प्लॉयड लोग हैं या अनएम्प्लॉयड लोग हैं वो सब लग सकते हैं, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो सकता है। फिर जो हमारी आज भी यदि इंडस्ट्री ज़्यादा मतलब लोग ज़्यादा Agriculture से जुड़े हुए हैं तो उससे रिलेटेड हम लोग Agriculture बेस्ड industry लगा सकते हैं, food processing industry लगा सकते हैं, दाल मिल लगा सकते हैं, राइस मिल लगा सकते हैं। Job job generation sir primary sector secondary sector में, secondary sector और Tertiary sector में ज़्यादा कर सकते हैं। हम लोग क्या है, स्वास्थ्य की सेवाएं अभी भी बहुत अच्छी नहीं है, तो ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्टर्स की ट्रेनिंग दे, डॉक्टर्स को पढ़ाएं और ज़्यादा से ज़्यादा हेल्थ service sector में नर्सेज ये सब की ट्रेनिंग देकर उन्हें एम्प्लॉयड एम्प्लॉयबल बनाएं और एम्प्लॉयबिलिटी दें, एम्प्लॉयमेंट दें। उसी तरह एजुकेशन सेक्टर में टीचर्स की बहुत कमी है, क्वालिटी टीचर्स की या ढंग के जो टीचर्स हैं वो सरकारी स्कूलों में या वो सब में बहुत उतने यदि हैं भी तो उतने ज़्यादा मात्रा में नहीं है। एक ही कहीं कहीं एक एक स्कूल है जहाँ एक एक क्लास में दो दो सौ तीन तीन सौ बच्चे पढ़ते हैं सरकारी स्कूल में। तो एजुकेशन को भी हम लोग पे उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर एजुकेशन में सिविल वर्क भी आएगा, एजुकेशन में टीचर उचर का भी बहाली होगी, तो यानी लोकल लेवल पे हम लोगों को रोज़गार भी दे सकते हैं, लेबर ये सबको, और साथ साथ नए टीचर्स की बहाली भी कर सकते हैं, एम्प्लॉयमेंट भी दे सकते हैं। फिर क्या है, हम लोगों ने राइट टू वर्क लाया देश में, हमारे देश में आया राइट टू वर्क, यानी हर आदमी को राइट टू वर्क के अनुसार हर आदमी को जॉब करने का अधिकार होगा, जॉब और उसके लिए सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि हर दिन कम से कम उसको सौ दिन का रोज़गार मिले। उसी का नया नाम एक आया 2005 में महात्मा गांधी मनरेगा स्कीम, जिसके तहत क्या होता है कि सरकार हर दिन हर साल कम से कम सौ दिन की गारंटी देती है कि भाई खेतिहर लोग जो साल भर में बाकी दिन बिना काम के जो बैठे रहते हैं उनको सौ दिन का रोज़गार उनके गांव में ही उसे मिल जाए, जिससे क्या हो कि वो उनके रोज़गार एम्प्लॉयबिलिटी बढ़े, उनका इनकम बढ़े, देश में लिक्विडिटी ज़्यादा बढ़े और देश का Primary sector भी ज़्यादा से ज़्यादा डेवलप करे, Secondary sector डेवलप करे, service sector भी और से ज़्यादा डेवलप करे। तो इन सभी पॉइंट से ये समझ में आप लोगों को primary sector, secondary sector, Tertiary sector समझ में आ गया होगा।
दोनों में तीनों में डिफरेंस क्या है वो समझ में आ गया होगा, और तीनों को में क्या-क्या समस्या है, क्या-क्या प्रॉब्लम्स है वो भी हम लोग हम जहाँ तक Primary sector और secondary sector में सेक्टर में या जो अंडर एम्प्लॉयमेंट का प्रॉब्लम है वो भी आप समझ चुके होंगे। यदि इसमें कोई और प्रॉब्लम होगा, क्वेश्चन होगा, सवाल होगा तो कमेंट्स में दें या ईमेल करें या उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। और आप लोग भी पढ़ें, कुछ यदि हम कुछ छूटा हो, कुछ मिसिंग हो तो आप पूछ सकते हैं, मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। धन्यवाद।